सो, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था एक तारीख मैं डॉक्टर के पास गई थी। आ, उनका तबीयत कुछ ठीक नहीं था ये लेके। तो डॉक्टर के पास जाने के बाद जो मुझे रिस्पॉन्स मिला आपको मैंने बताया था वहाँ पे वीडियो करना अलाउड नहीं था। सो, यहाँ पे मैं पहुँच चुकी थी। तो यहाँ पे लास्ट जब मेरे फादर इन लॉ चल के आए थे वो है एक तारीख को और वो पूरा भी नहीं चल पा रहे थे जितना भी है ऐसे ही चल रहे थे वो। सो डॉक्टर ने हमें कहा था एक्सरे करने के लिए लेकिन दो तारीख का उनका कंडीशन और ख़राब हो गया। फिर उसके बाद डॉक्टर के पास जाने के बाद डॉक्टर ने कहा एमआरआई करने का जो नीचे लिखा है आप देख सकते हैं। सो, तीन तारीख हमने डिसाइड किया एमआरआई करने के लिए और उनका कंडीशन इतना ज़्यादा ख़राब था कि एम्बुलेंस छोड़ के गाड़ी में लेके जाना उनको पॉसिबल ही नहीं था because पेट के नीचे उनका कोई भी सेंस नहीं था। थोड़ा बहुत वो पैर हिला पा रहे थे लेकिन बहुत ही कम। सो, दिन ब दिन उनका जो कंडीशन है वो बद से बदतर होता जा रहा था और हमें कोई भी रिकवरी का फीलिंग्स नहीं मिल रहा था। तो हमने जो भी है आज एमआरआई के लिए अपॉइंटमेंट रखा है पास में ही है ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन मैं एक बात आप लोगों को बताना चाहूँगी हर एक दिन का मेरे पास वीडियो वगैरह नहीं है because situation ऐसे है कि वीडियो नहीं मैं कर पाती हूँ या करने का मन भी है एटलीस्ट इस टाइम पे। और मैं ज़्यादातर टाइम यहाँ पर ही हमारा जा रहा है। Anusa को देखना पॉसिबल नहीं हो पा रहा है इस टाइम पे। Anusa कभी कभार मेरे घर पे कभी कभार मेरी मम्मी के घर पे ऐसे ही हो रहा था। कभी कभार खाना भी उसका स्किप हो रहा था इस रीज़न की वजह से। बट सच बताओ हम में से कोई भी ऐसा फील नहीं कर रहा था कि सामने हमारे लाइफ में इतना बड़ा आ, कोई झटका लगने वाला है इतना बड़ा कुछ होने वाला है घर पे। और उनका कंडीशन बहुत ही ख़राब हो आप देख सकते हैं वो चल भी नहीं पा रहे थे क्योंकि नीचे का जो एरिया है उनके अंदर कोई भी सेंस नहीं था कोई भी। तो एक बात आपको मैंने लास्ट वीडियो में बताना भूल गई थी। सो थर्टी फ़र्स्ट ऑफ़ मे को वो जब बाहर गए थे वो नीचे गिर गए थे पता नहीं कैसे लेकिन वो गिर गए थे। और एमआरआई का जो रिपोर्ट था वो मिलने वाला था मुझे कल लेकिन मुझे उसका जो प्लेटलेट है वो मिल चुका था। तो शाम के टाइम पे मैं अपने देवर के साथ जा रही थी वहाँ पे डॉक्टर के पास ताकि प्लेटलेट से कुछ भी वो समझ पाए कि क्या रीज़न है क्या है कि वो नहीं चल पा रहे थे। सो।
जब हम लोग डॉक्टर के पास आके पहुँचे और जो प्लेटलेट है उनको दिखाए तो उन्होंने कहा प्लेटलेट से मैं कुछ भी समझ नहीं पाऊँगी, आप रिपोर्ट लेके आइए। सो नेक्स्ट डे मैं रिपोर्ट लेने के लिए जब गई थी पेपर लेके तो वहाँ से मुझे रिस्पॉन्स मिला चार तारीख को कि रिपोर्ट शाम के टाइम मिलेगा। और रिपोर्ट डॉक्टर को दिखाने के बाद आज आठ तारीख है, मैं कोई भी वीडियो वगैरह नहीं करी हूँ। तो हमें कुछ सिम्टम ऑफ़ कैंसर मिला है। उसके बाद हम लोग गए थे चित्तरंजन नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट। वहाँ से इतना ख़राब मुझे आ, हम सभी को रिस्पॉन्स मिला है कि हम लोग रिटर्न ले आए पेशेंट को और उनका तबीयत आप देख सकते हैं दिन ब दिन ख़राब हो रहा था, उनका बॉडी फूल रहा था। सो, वहाँ से हमें रिस्पॉन्स मिला था कि उनको दो प्रॉब्लम है, एक है कैंसर और एक प्रॉब्लम है आपको मैंने बताया है। सो, उनका जो कंडीशन है वो ख़राब हो रहा है। पहले आप स्पाइन का जो भी इशू है वो देखिए, नेक्स्ट हम लोग बाकी का देख लेंगे। तो वहाँ से हम लोग रिटर्न आ गए थे। सो, हम लोग गए थे चित्तरंजन hospital में आठ तारीख को और हमें कुछ मिसगाइड करके वहाँ से भेज दिया गया कि आप लोग दूसरे जो उनका स्पाइन का प्रॉब्लम है वो पहले देखिए, इसका प्रॉब्लम हम लोग बाद में देख लेंगे। तो उनका जो बातें हैं वो हमें ठीक नहीं लगा। उसके बाद हम लोग गए थे टाटा। सो वहाँ पे भी हमें ये रिस्पॉन्स मिला है, नीचे आप पढ़ के देख सकते हैं। बट बट कल बारह तारीख को उनका कंडीशन इतना ज़्यादा ख़राब हो चुका था कि हमें इमरजेंसी में उनको एडमिट करना पड़ा और वो अभी फ़िलहाल है एनआरआई पे। सो ये है नील रतन सरकार मेडिकल कॉलेज जो जहाँ पे हमें एडमिट करना पड़ा। सभी को पता है यहाँ पे जो भी कोलकाता में रहते हैं इस जगह के बारे में सभी को पता होगा। सो आज के इस व्लॉग में कुछ बातें आपको मैं दिखा रही हूँ ताकि आप लोग भी जान पाए। उनको कल रात हमने एडमिट किया था। रात तो नहीं बोलूँगी लेकिन उनको एडमिट होते होते लग गया था शाम के साथ। सो, उसके बाद जो भी हुआ मैं एक एक करके आपको बताती हूँ, लेकिन फ़िलहाल अभी वहाँ पर ही है वो।
कल हमें रात में आते आते ऑलमोस्ट रात के ग्यारह बज चुके थे और अभी का कंडीशन ये है अभी बज रहे हैं दोपहर के तीन, मैं अभी वीडियो कर रही हूँ। फ़िलहाल अभी तक उनको भी कोई भी डॉक्टर नहीं देखने के लिए आए हैं। वो वैसे ही है, उनका जो जो भी कंडीशन है अभी तक वैसे ही है बेड में। और हमने एक आया रखा था ताकि उनका जो भी है थोड़ा हेल्प मिल पाए, because वो खुद से खाना वगैरह नहीं खा पाते। बेड वहाँ से मुझे रिस्पॉन्स मिला है जो हमने रखा था जिनको उनको हेल्प करने के लिए, वो रात भर नहीं आए हैं उनके पास, पानी वगैरह खाना वगैरह तो दूर की बात है, उनके पास भी नहीं आए हैं। सो शाम सुबह के टाइम पे मेरे जो मदर इन लॉ है और मेरे जो देवर है वो गए थे तो उन्होंने कहा कि हाँ रात का जो खाना है उन्होंने प्रोवाइड नहीं किया है, खाना दे के गए थे लेकिन वो खा नहीं सकते अपने हाथों से, उनका तबीयत इतना ज़्यादा ख़राब है। मेरे जो मदर इन लॉ है वो ही खिला के देते थे, तो वहाँ से वही रिस्पॉन्स मिला है कि खाना भी दूर की बात है, उनके पास भी नहीं आए हैं सारा रात, सारी भी सारी रात। अभी फ़िलहाल हम लोग जा रहे हैं और वहाँ पे जाके क्या कंडीशन है क्या नहीं देखते हैं। सो, मैं बस यही बोलना चाहती हूँ आप सब, मैं एक ही बात आप लोगों को बताना चाहती हूँ आज के ये वीडियो में, ये आ, मेरे इम्पोर्टेंट मैसेज में कि अगर आप लोग एनआरआई में किसी को भी जानते हैं जिनसे मैं हेल्प लेके, जिनका नंबर या जिनका कांटेक्ट होने से मुझे हेल्प मिल पाएगा, जल्दी जल्दी से जल्दी उनका जो ट्रीटमेंट है वो हो पाएगा, प्लीज़ मुझे कमेंट करें, प्लीज़ मुझे बताएं। और बस इतने से ही आज हो जाएगा बिकॉज़ वो वहीं पर ही है, उनका ट्रीटमेंट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इमीडिएटली। सो प्लीज़ मुझे कांटेक्ट करें और कमेंट में मुझे बताएं, इससे मुझे बहुत हेल्प मिलेगा। सो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू सो मच और प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करें और मुझे हेल्प करें। बाय।